चतिरगड के बाजार में इन दिनों तेवार का खुमार चड़ा हुआ है कुछी दिन में दिवाली परवा आने वाला है इसको लेकर राजधानी राहपूर का सराफा बाजार यानी सदर मारकेर गुलजार है इस वर्ष धन्तेरस पर जमकर खरिदारी होने की संभावना है सोना चान्दी की किम्तों में उतार चड़ाओ के बाज भी राहपूर का सराफा बाजार दमकने लगा है सहर के सभी सोने चान्दी के दुकानों में गरहाकों के भीड दीरे-दीरे जुटने लगी है इन दुकानों में सुबह से दिर रात तक घ्रहाकों के भीड चहल कदमी बनी हुए है दिवाली कोले का सराफा बाजार की तयारी लगबग पूरी है इस वर्स भी धंतेरस पर लोग सोने चानी की जमकर करिद भी करते हैं कर सोने चानी के मुर्तियां तो जरूर खरीते हैं ऐसे में राजानी रायपूर के सराफा बाजार यानि सदर मार्केट से सोने चानी की मुर्तियां खरी सकते हैं सदर बजार के मानर्स जोलर्स में चानी की मुर्तियों की भरपूर कलेक्शन है मानर्स जोलर्स दुकान के संचालक तरुन कोचर नlished रचोच की ग्रहक जाधा तर नय नय आकरसक डिजाइनों के गहने जाधा पसंद करते हैं सोने चान्दी के दावों में उतार चड़ाव बना हुआ है इसके बावजूद ग्रहागों के भीड धिर दिर धिरे बढ़ रही है और अभी ग्रहा कम आ रहे हैं लेकिन धनतेरस से विक्री अच्छी होने की उमीद जताई जारी है जिस प्रकार से सराफा मार्केट में सोने चान्दी के भाव में उतार चढ़ाओ का दोर जारी है इसके बावजुद भी कई लोग इना पर पहुशते हैं और सोने चान्दी के क को भी इन मुर्तियां या फिर सोने चान्दी के वस्तु खरिजनी है तो आप सराफा बाजार के मानर्स जोलर्स पहुँचकर खरिदारी कर सकते हैं आगे और क्या कुछ कहा मानर्स जोलर्स दुकान के संचालक तरुन कोचन ने आई आपको सुनवाते हैं मानर्स जोलर्स सदर्वजार में हमारा पीछले तीस वर्सों से वैपार चल रहा है और हमारे यहां अगेख अलग डियाइनों के सिक्के चांदी के सुद्ध सिक्के और चांदी के सुद्ध मूर्तियां जिसमें लक्षमी गनेश हो गया रादाकिशन हो गया हनमान जी सब्सक्राइब तो उनको किस परेट बढ़ने को प्राइस हमारे एक हजार रुपए से लेके करिवन तीस हजार रुपए तक की गनेश लक्षमी की मूरती अबलेबल है जो कि पूर सुद्ध रूप से रहती है और उसको आप बहुत कलात्मक रूप से बनाया जाता है और यह स दुकान का लोकेशन खुलने का ठाइम मानज जोलर्स अपना सुभे साड़े दस बजे खुल जाता है और राथ को साड़े नौबे तक खुल रहता है और 365 दिन खुली रहती है दुकान मंडे को भी और संडे को भी एवरी डेश वर्किंग डेग दुकान के अधर सदर वजा जन मंदिर मानज जोलर्स अधर वजार जन मंदिर के सामने रहे को